दोस्तों, नमक के अंदर कच्चे पोहे डालकर देखो, इतना बढ़िया रेसिपी बनता है ना, आप सब देख के यकीन नहीं करोगे और शायद आज से पहले ऐसी रेसिपी आप सबने कहीं पे भी नहीं देखे होंगे। दोस्तों, इस रेसिपी की खास बात यह है कि आप इसको एक बार बना के दो से तीन महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हो, या फिर कभी भी छोटे मोटे भूख लगे या फिर शाम के चाय के संग बहुत ही बढ़िया बनता है। तो दोस्तों, रेसिपी को पूरा देखना। सबसे पहले देखो, मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, इसके अंदर एक कप जितना हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। जो नमक हम रेगुलर घर में खाना पकाते टाइम यूज़ करते हैं ना, वही सफ़ेद नमक है। नमक को पहले क्या करना है, गैस का फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम में नमक को जो है ना थोड़ा हम भूनेंगे, थोड़ा गर्म करेंगे, क्योंकि नमक ऐसे तो ड्राई होता है लेकिन इसमें थोड़ा सा नमी रहता है। थोड़ा इसको भून लेंगे, गर्म कर लेंगे ना तो ये एकदम सूखा सूखा और ड्राई हो जाएगा। इससे हमारे रेसिपी बनाने में आसानी हो जाएगा। तो ये देखो, नमक तो अभी गर्म नहीं हुआ है, तो इसके लिए छन्नी में नमक लगा हुआ है। जैसे ही नमक गर्म हो जाएगा ना, आप छन्नी से उठाओगे ना तो ये देखो नमक लगा नहीं रहेगा, तो समझोगे आपका नमक पूरा गर्म हो गया है। तो ये देखो दोस्तों, छन्नी से हम नमक उठाएंगे ना तो नमक गिर जाएगा और छन्नी एकदम क्लीन रहेगा, तो समझोगे आपका नमक अभी बहुत ही गर्म हो गया है। तो इस टाइम गैस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे और ये गर्म नमक के ऊपर यहाँ पे देखो हम पतला वाला 1कटोरी जितना पोहा लिए हैं। एक संग सारे पोहा को नहीं डालेंगे, बस थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और डालेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम में जो है ना छन्नी से हम नमक को चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। इस तरह से करने से गरम नमक के अंदर पोहा जो है ना बहुत ही अच्छे से भून जाता है और बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाता है। ये देखो दोस्तों, हम एकदम हल्के हाथ से इसको चलाएंगे। पोहा भी हल्का पतला होता है ना, तो ज़्यादा तेज हाथ पे इसको चलाएंगे ना तो पोहा टूट जाएगा, इसलिए हल्के हाथ से इसको चलाएंगे। बस दस से पंद्रह सेकेंड में आपका ये जो पोहा है ना एकदम फ्राई हो जाएगा, एकदम रोस्ट हो जाएगा। ये देखो, तो छन्नी से उठाएंगे तो इसका एक्स्ट्रा जो नमक है वो नीचे आ जाएगा और ये जो पोहा है ना ये छन्नी से छन के ऊपर रह जाएगा। तो इस तरह से हम ये रोस्ट किया हुआ भुना हुआ पोहा को एक थाली में या प्लेट में लेते जाएंगे। ये देखो, इस तरह से उठाएंगे ना तो एक्स्ट्रा नमक नीचे चला जाएगा और पोहा ऊपर रह जाएगा। अभी आप कहोगे कि दोस्तों पोहा को नमक में फ्राई कर रहे हैं, ये क्या तरीका है, इससे तो पोहा भी नमकीन हो जाएगा। लेकिन नहीं दोस्तों, गरम नमक के अंदर आप कुछ भी फ्राई करोगे ना तो वो अच्छे से रोस्ट हो जाता है, फ्राई हो जाता है, लेकिन वो नमकीन उतना नहीं बनता है क्योंकि एक्स्ट्रा नमक नीचे आ जाता है। तो मैं आपको और एक तरीका दिखा रही हूँ। देखो, उसी तरह हमने और एक बार पोहा को फ्राई कर लिया है, भून लिया है और यहाँ पे जो बड़ा वाला छन्नी रहता है ना, इससे हम ये सारे पोहा और नमक को ले लेंगे और इस तरह छनेंगे ना तो ये देखो सारा एक्स्ट्रा जो नमक है पूरा निकल के आ जाएगा और जितना भी पोहे का दाना रहेगा ना ये पूरा ऊपर आ जाएगा। ये देखो, आवाज़ सुनो दोस्तों, ये देखो इस तरह से हम सारे पोहे को फ्राई करके ले लिए हैं। ये देखो दोस्तों कितना बढ़िया आवाज़ आ रहा है। हम ट्रेन में या फिर कभी भी कहीं पे सफ़र करते हैं या फिर बाज़ार में भी जाते हैं ना, तो इस तरह रोस्टेड चिवड़ा हम खरीद के लाते हैं। घर में कभी भी छोटे मोटे भूख लगे तो खाने के लिए। तो इतना महंगाई में खरीद के क्यों खाना बाज़ार से, घर पे ही बना लो इतना आसान तरीके से। वैसे ही बनाते हैं दोस्तों ये poha chivda. बिल्कुल उसी तरह हम यहाँ पे थोड़ा मूंगफली के दाने लिए हैं। चिवड़ा में मूंगफली का दाना भी रहता है ना, इसलिए थोड़ा बहुत ले लिए हैं। तो आपको ज़्यादा मूंगफली पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो, बिल्कुल इसी तरह। लेकिन हम मूंगफली को थोड़ा मीडियम टू लो फ्लेम में भूनेंगे क्योंकि ये भूनने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे ही देखोगे कि ये मूंगफली फट जाएगा तो समझोगे एकदम अच्छे से ये भून गया है। दोबारा इसी तरह हम सारे मूंगफली को भी छान के ले लेंगे। ये देखो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही आसान तरीका है। तो और एक बार अच्छे से हम नमक को चला लेंगे ताकि अंदर एक दो मूंगफली रह जाए। ये देखो एक रह गया था, ऐसे रह जाएगा ना तो मूंगफली ज़्यादा रोस्ट होकर जल जाता है। तो इसी तरह हम मूंगफली को भी इसमें फ्राई करके ले लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे सूखा मिर्च भी इस तरह रोस्ट करके ले सकते हो। लेकिन आज का ये जो चिवड़ा है ना, हम थोड़ा मसाला डाल के और अच्छे से बनाएंगे और स्पाइसी बनाएंगे। तो इसमें देखो ये हमने मूंगफली को भी ले लिए है और साथ ही यहाँ पे देखो क्वार्टर चम्मच जितना चाट मसाला डालेंगे और यहाँ पे एक से दो हरी मिर्च को काट के डाल देंगे। बच्चों के लिए बना रहे हो तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हो। और साथ ही एक इंच अदरक को कद्दूकस करके ले लेंगे। अदरक को कद्दूकस करके डालना दोस्तों बहुत ही बढ़िया स्वाद और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। साथ ही थोड़ा मिक्सचर नमकीन हम इसमें डाल देंगे। और इसमें नमक यूज़ करना नहीं है, आप चाहो तो काला नमक डाल सकते हो, लेकिन हम नमक से इसको भूने हैं ना तो बिना नमक के भी ये खाया जाएगा। साथ ही यहाँ पे देखो एक छोटा चम्मच जितना सरसों का तेल डाल दिए है। अब इस सबको अच्छे से बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो और थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए, लेकिन बाज़ार में ऐसा ही मिलता है ना तो हम ऐसे ही इसको सर्व करेंगे। देखो आवाज़ देखो कितना बढ़िया बन गया है। कभी भी छोटे मोटे भूख लगे तो आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर बनाना और कैसा लगा है खाकर मुझे कमेंट में बताना दोस्तों। बच्चों को भी आप टिफ़िन में ये बना के दे सकते हो या फिर सफ़र में जा रहे हो तो भी इस तरह से आप बना के लेके जा सकते हो, या फिर शाम के चाय के कॉफ़ी के संग ये मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया बनता है और भी शाम बहुत ही अच्छा बन जाते हैं। या फिर दोस्तों आप एक संग ज़्यादा पोहा को रोस्ट करके ठंडा करके फिर उसको एयर टाइट डिब्बा में भर के दो से तीन महीना तक स्टोर कर सकते हो। जब भी खाने का मन करे, कुछ छोटा मोटा भूख लगे तो आप इस तरह से पोहा को निकाल के थोड़ा मसाला डाल के बना लेना। तो मैं तो चली खाने, आप भी खाओ और मज़े करो। फिर मिलेंगे, टाटा बाय बाय।